बिल्ले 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 नैन कुडियो गिन्ना गुझ किन्ना गुझ कैन गुडियो एक वारी झेडा मैंनू भेक लांगजे लुट लावायो दा चैन मैंन कुडियो मेरे हाथों में ना तेरी लखी रे है बहुत अलग से अपनी तखदीरे तेरा जमी पेचा आज मैं आपके साथ ये लुक शेयर करना चाहती हूं ये फेरवल जो लड़कियां कॉले स्कूले स्कूल में फेरवल पार्टी वगर होती हैं तो उनके लिए अप्रप्रियेट है तो जाला टाइम वेस्ट नहीं करते हैं लोड़के स्टार्टर पहले में अपनी स्किन को अच अच्छे से मसाज कर लोंगी और ये मेकप ब्लू बहुत ही आफ़ड़ेबल होने वाला है आई हूप आपको पसंद आएगा इसके बाद मैंने ब्लू हेवन फ्लोरीन फांडेशन लिया है मैंने इसका रिव्यू पहले शेयर किया हुआ है अगर आपने इसका रिव्यू नहीं देखा ते मैं इसका लिंक प्रिस्क्रिप्शिंग ब्लॉक्स में देदूंगी इसको में ब्यूटी ब्लेंडर की हल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लोंगी कि अजया हुआ है ब्लेंडिंग में थोड़ टाइम दीचे करें जाए ब्लेंड चीज जादा अच्छी दिखती है इसके लोट मीटियम कवरेज जब मुझे कवरेज पसंद नहीं तो मैंने सेकेंड केंड लिए भी उसकरी है इसकी सेकेंड लिए मैंने एज कंसीलर टाइप यूज किया है लिए मैंने ऑपकरी है कि अपने नेक को बूलिएगा मत नेक को नेक जहां फेस भी उसका रहे हैं और नेक भी उसकाना काम पस्रिया यह मैंने ब्लेंड कर लिया अच्छे से इसको मैं लाक में कि परफेक्ट इस परफेक्ट इस पाउडर से उसे अच्छे से सेट कर देरी हूं सिर्फ जाब जाब कर रहे हैं बाकि वह अलोवर फेस पे सिर्फ सर्कूलर मोशन में अप्लाइ कर रहे हैं कि अच्छे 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 नेक पे भी करना काम पल्स रही है इसे मैं अपने अंड्राइ एडिया पे सिर्फ सेट कर रही हूं अच्छे से इसके बाद मैंने आई पैलेट लिया एसे फार कलर्स रॉक नूट पैलेट इसे मैं अंगुलर ब्रश की हर्प से पहले आई ब्रोफिलन करूंगी और यह आई शेट बहुत जादा पिग्मेंटिड और पाउडरी है बहुत पॉल आउट होता है इसको बजट में आपको आई शेट पैलेट चुहें तो यह बेस्ट है सब सारे न्यूट्स को लोग मिलेंगे आपको झालर प्रोफिल आई शेट है बहुत है बहुत प्रोफिलन करूंगी और मुझे आइबरो अपनी थीक पसंद है अप्लाइ करी अगर आपको थीक नहीं पसंदा आपको जैसी पसंद है वैसी अप्लाइ कर सकते हूं इसके बाद मैं आइब ब्रश ले रही हूं ब्रश की हल्प से अच्छे से कॉंप कर लोंगी फिर मैंने स्पूली लिया स्पूली के अच्छे से ब्लेंड कर लोंगी जो प्रड़ों है वह एक जुगा पर नहीं है सब पूरे आइब्रों में फॉल इन हो इसके बाद मैंने दूसरा प्लेट लिया ऐसे वा कॉलर्स नहीं है इस ब्लॉश नूट पैलेट उसमें से लाइट ब्राउं कलर का शेड है मैंने उसको आज़ा क्रीस टांजेक्शन कलर है पहले मैंने साइट टेप उसको जरूरी समझा क्योंकि मैं बिग्नर हूं मुझे पी उतना नहीं आता है जितना मुझे आते मैं आपसे नहीं शेयर कर लिए तो टेप की हब से आई लूक अच्छे से आता है मैंने ऐसे फाग ब्लॉश नूट पैलेट लिया है उसके लाइट टोंग कलो शेट को ट्रांजेक्शन तरह अपलाई करूंगे इससे अच्छे से पहले क्रीस एरिया पर करिएगा दोनों आई पर जरूर कीजिए मैंने दोनों आई पर भी कर रहा है फिर मैं ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूं उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूं मुझे थोड़ा से और देथ चाहिए था अपनी क्रीस एरिया में तो मैं रॉक न्यूड स्पैलेट का उसमें से थोड़ा से डार्क ग्रेड कलर में कर रही हूं ब्लेंड इससे अंदर से बाहर तक ब्लेंड कीजिए दोनों आई पे एक जैसी टेकनीक रखें अजय ब्लेंड कीजिए अच्छे को बहुत डाक करना था इसलिए मैंने थोड़ अप्ट शुट और अप्लाई कि उस पर जो अच्छा इंटेंस लुक थे पिर मैं इसमें से पिंकी कलर ले रही हूं उसे अच्छा इंटेंस लुक थे अच्छे से फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर लेती हूं अच्छा इंडर आई की तरस ऐलीट की तरस और अच्छा नहीं लग रहा था अपने मेकप पे इसलिए मैंने इसको इसी के वपर मैंने मेरा बस शिमर प्रिक था उसके उपस मैंने गूल्डन कल अपलाई किया गी भी फोल आउट होता है पर मैं अच्छे से बाकी जो मैं ट्रांजेक्शन एरिया थक्रीज देगा इसको अच्छे से ब्लेंड को लेती हैं कि खाश लाइन न रहें कर दो दो है कि मैंने उसी में सी पिंकी कलर लेकिए अच्छे से ब्राव बॉन पर हालिट किया है इन्हों कॉनर्स पर हालिट किया है पिर मैं आई-लाइनर यूज़ कर रही हूं ब्लेक कलर लिक्वूड लाइनर सॉरी अगर मैं मेकप में कोई गलती कर रही हूं क्योंकि मैं भी बिगनर ही हूं मैं भी सीखी रही हुच तैसे मैं सीख रही हूं वैसे ही मैं चाहती हूं कि मैं आप सब को भी शियर करूं इसलिए सॉरी अगर आपको पसंद ना आए तो फिर मैंने आयलाइन टेप अटाने में देखा मेरा थोड़ा विंग्स अच्छा नहीं बना तो मैंने थोड़ा सा ओर विंग्स क्रियेट किया हैं नहीं थोड़ा देखा में तो suf जाँ झाल क्या झाल कि मैंने थ्मेर में सो ख़बड़ा प्लाइन, क्याए प्पा सब कर gum दोंद़ाशत्र сын रहाँ कि इसके बाद मैंने देखा आई इसके नीचे मेरा थोड़ सब फॉल आउट हो चुका था मैंने उससे कॉंपाइक पॉड़ के हट से रिमूव कर दिया और दुबारा के बाद सेट कर लिए प्यस को आई इस पर थोड़ा अच्छे से ब्लेंड ब्लेंड करने में तरह टाइम लगेगा पर तभी आपकी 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 अच्छी लगेगी मैंने आइस नीचे भी लोर लैश लाइन पर भी मैंने आई शोड़ सी में आई शोड़ अप्लाई किया और स्मॉजर के हल्प से अच्छे से स्मॉज़ कर लिया कि अच्छे से बाद मैंने पैलेट लिया रॉपन सॉरी ब्लश न्यूड पैलेट में से मैंने डार्क ब्राउं को लगार के कॉन्टूर किया उसे कॉन्टूर करते हैं आए इयर्स के ऊपर से लेकर थोड़ा से चिग बोन तक जहां हमारे डिंपल पड़ते हैं वहां तक हम कॉन्टूर करते हैं पहले मैंने अच्छे से लाइन ड्रो कर लिया बाद मैं उसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी मैंने फॉरेट पर भी कॉन्टूर किया है उसका मैं अच्छे से ब्लेंड कर लिया था बाद में वह क्लिप मैंने अड़ करना भूल गई जहीं कि उसके बाद मैंने यूज़ किया है स्याथ स्वीजवी कर शीमा भी इसमते हाइन कि स blessing से मैंने अप्र हाइंन तarme करें ऊसे अच्छे से ब्लाशी तरह और उसमें से एक अनौमल उसको मैंने हाइर्य हैं हुआ इसे मेन हाईवर पॉंच हर जग अपलाई किया है कि मैंने देखा की मेरे प्राउं बढ़न पर इतना डर्क नहीं है वह था अच्छा नहीं लग़ा था मैं मैं इसमें दो लिफ शेर्ट यूज कर दिखाएं आपको एक तो मेरा अपना ओर टाइम फेवरिट न्यू शेर्ड मुझे अपना मेकप तो अच्छा लग रहा था पर इडिए फोटो में फिकाफिका सा लगने लग गया था इसके बाद मैंने लिफ शेर्ड के लिट डार्क पिंग कोलों में लगा लिया था इस लास्क में मैंने मस्कारा यूस किया है इसके बाद अपने बालों को मैं अपने तरह हेस्टल कर जी हूँ मैंने बालों में इस बालों को स्ट्रेट किया है मैंने उसके अगारों का फ्लैट आरिंस मुझे स्ट्रेट बाल ज्यादा पसंद होती है इसलिए मैंने स्ट्रेट जादा रखना अच्छा लगता है मुझे कर दो असंद दॉट दे कियो है अपने साथ जो आज की बालों में अच्छा यू वाज चैनल आन लों मिश्टाय को चाहे रहां तो ज्रू मुझे बटायेगा तो रहां तो अप्रीय वाज, इस अपने जो स्ट्रेट पार्टाय के वे उस्ट्रेट आखिए एक कॉछी सब्स मा पैदा करती है परवरिश करती है पोलना भी सिखाती है पर अफसोस तुमारी गालियों में उसी का नाम होता है